आज के दौर में लोग चश्मा ना पहनने के लिए contact lens का इस्तमाल करते हैं चाहे फिल्म इंडस्ट्री हो, टेलिविजन इंडस्ट्री हो या फिर फैशन इंडस्ट्री इन सारी इंडस्ट्री में काफी ज्यादा actor एक्रिसेज contact lens पहने वे दिखाई देते हैं लेकिन सोचिए जो contact lens आपको दिखाने का काम करता है वही आपसे आपकी आँखों की रोशनी चीन ले और यही कुछ बिग बॉस 14 फीम आक्ट्रिस जैस्मीन बसीन के साथ हुआ है हाली में एक्रिस को पता चला दिल्ली में कारिकरम के दौरान उनकी कॉर्णिया में चोट लग गया है अभिनेतरी ने बताया कि कारिकरम में contact lens पहनने के बाद उनकी आँखों में दर्द होने लगा था बसीन ने आगे कहा कि वह कुछ भी नहीं देख पा रही थी और उनकी आँखों में बहुत तेज दर्द हो रहा था घटना के बाद टेलिविजन अभिनेतरी मुंबई लोटाई जहां उनका इलाद चल रहा है और डॉक्टरों ने उन्हें चार से पांच दिनों तक पूरी तरह अराम करने की सलहा दी है इस घटना के बारे में बात करते हुए जैस्मिन ने बताया कि 17 जुलाई को दिली में कारिकरम में एक कॉंटेक लेंस पहनने के बाद उन्हें पैचैनी महसूस हुई दर्द के बावजूद वह कारिकरम में शामिल हुई क्योंकि यह काम से जुड़ा था अभी नितरी ने कहा कि उन्होंने अपनी आखों को ढूफ के चश्मे से ढख लिया और कारिकरम खतम होने के बाद डॉक्टर से सला ली दर्द के बारे में विस्तार से बताते हुए उन्होंने कहा कि एक समय के बाद कुछ भी नहीं देख पा रही थी आगे जैस्मेन ने बताया कि मैं रात में एक आई स्पेशलिस्ट के पास जाती हूँ उन्होंने मुझे बताया कि मेरी कॉर्णिया डैमेज हो गई है और मेरी आखों पर पत्तुरंत पट्टी बांदी अगले दिन घबरात के बारे में मुंबई आ गए और अपना इलाज मुंबई में जारी रखा मुझे दर्द हो रहा है डॉक्टर ने मुझे बताया कि मुझे अगले चार से पांच दिनों में ठीक हो जाना चाहिए लेकिन तब तक मुझे अपनी आखों का काफी ज़्यादा ख्याल रखना होगा क्या किसी ने सोचा था जिस कॉंटेक्ट लेंस की हेल्प से लोग देखते हैं वही कॉंटेक्ट लेंस उनकी आखें डैमिश कर देगी फिलहाल के लिए इतना ही तमाम खबरों के लिए वियूवा को सबस्क्राइब कर दें